हलो और वेल्कम टू टीवी का पताका दोस्तों बिग पॉस सीजन सिक्स्टीन में फिनाले से पहले आखिर क्यूं दिया मेकर्स में प्रियंका को एक और सबसे बड़ा और आखरी जटका क्या कुछ हुआ है और क्या है खबर आईए जानते हैं टीवी का पताका के इस वीडियो में उसके पहले अगर आपने नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब तो डू सब्सक्राइब और नॉट फोगेट प्रेस्ट अबेल आइकन दोस्तों बिग पॉस सीजन सिक्स्टीन का दमदार और शांदार फिनाले होना है लेकिन अभी भी मेकर्स बाज नहीं आ रहे हैं प्रियंका को नीचा दिखाने से जी हाँ आप सही सुन रहे हैं एक बार फिर से मेकर्स ने खेला है प्रियंका के साथ गंदा खेल सीजन सिक्स्टीन का फिनाले है और ऐसे मेकर्स ने फिर से दिया प्रियंका को एक बड़ा जटका दोस्तों हम आपको बता दें कि प्रियंका चाहर चौधी अपने ड्रेसिंग सेंस को लेकर हमेशा सुर्खियों में रही हैं प्रियंका बिग बॉस के घर के अंदर सबसे लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि प्रियंका के गाउन में दिक्कत हो गई है जी हाँ प्रियंका को पिनाले के दिन जो गाउन पहनना है उस गाउन की लेस में हो गई है दिक्कत वो लेस पूरा फट गया है गाउन के बॉटम एच में जो लेसिस लगे हुए है उनकी हालत हो गई है खराब खबरों की माने तो प्रियांका को वो गाउन जब मिला तो उसकी लेस फटी हुई थी और प्रियांका ने ये बात बेख बॉस को भी बताई थी कि गाउन फटी हुई लेस के साथ आया है जिसके बाद प्रियांका का गाउन फिनाले से पहले final alteration के लिए फिर से घर से बाहर ले जाया गया हम ये भी कह सकते हैं कि ये जो दिक्कत हुई है जो problem हुई है उसको fix करने की कोशिद की जा रही है दोस्तों अब सवाल ये बनता है कि अगर प्रियांका का गाउन fix नहीं हुआ तो final पर प्रियांका क्या पहनेगी और क्या करेंगी दोस्तों आपको क्या लगता है क्या ये मेकर्स जानमूच कर रहे हैं क्या ये दिक्कत वो जानमूच कर क्रियेट कर रहे हैं ताकि प्रियंका टेंशन में आ जाएं क्या ये मेकर्स की चाल है जानमूच के प्रियंका को परिशान करने के लिए ताकि प्रियंका प्रेशर में आकर कोई गलती कर बैठें फिनाले के पहले हो जाए प्रियंका से कोई घड़बडी या फिर प्रियंका फिनाले में अच्छी ही ना लगी आखिर माजरा है क्या आप कॉमेंट सेक्षिन में अपने विचार जरूरू बताएं और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें